गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज है फरवरी ट्वेंटी फर्स्ट ट्वेंटी और हम लोग करेंगे the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक यहाँ पे करेंगे। आज हम लोगों ने दो topic the Hindu business line से इंक्लूड किए हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट मुझे लगे। एमएसपी गारंटी के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। देखिए जनरली एमएसपी क्या होता है हमें अच्छे से पता है, लेकिन फार्मर्स जो डिमांड कर रहे हैं एमएसपी गारंटी की, उसमें और एमएसपी बाय लॉ दोनों के अंदर एक्चुअली थोड़ा फर्क होता है। क्या फर्क होता है थोड़ा हम लोग उसको देखेंगे। तो आपकी जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है एमएसपी के बारे में, डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग कुछ उसके अंदर एडिशन करने वाले हैं। अच्छा आर्टिकल लगा मुझे तो इसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। उसके अलावा एयर पोल्यूशन मिटिगेशन को लेके एक आर्टिकल आया है the Hindu बिजनेस लाइन के अंदर, तो इसको हम लोग कवर करेंगे। ये आपका जीएस पेपर वन के पर्सपेक्टिव से, जीएस पेपर थ्री के पर्सपेक्टिव से, जी इवन जीएस पेपर टू के पर्सपेक्टिव से आ, ये टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट बनता है कि कैसे एयर पोल्यूशन की जो समस्या है उसको हम लोग दूर कर सकते हैं ऑन अ माइक्रो लेवल। तो वो टॉपिक हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। और ये वाला टॉपिक था सत्येंद्र नाथ बोस जी के बारे में जो कल आया था, और कल मैंने आपको कहा था कि इसको हम लोग कल करेंगे, तो इसको हम लोग आज कर रहे हैं सत्येंद्र नाथ बोस जी के बारे में। कल टाइम की कमी की वजह से इसको हम लोग नहीं कर पाए थे। उसके अलावा right to maintenance, Muslim women को आफ्टर डिवोर्स उनके हस्बैंड जो मॉनेटरी मेंटेनेंस देते हैं, क्या वो दिया जाना चाहिए, नहीं दिया जाना चाहिए, उसके अंदर क्या लॉ होता है, क्या प्रोविजन है, प्रेजेंट स्टेटस क्या है, सुप्रीम कोर्ट की क्या ऑब्जर्वेशन है, वो थोड़ा हम लोग इस टैक्स सेक्शन में देखेंगे। ये भी इंटरेस्टिंग सा आर्टिकल है। उसके अलावा फॉरेस्ट की डेफिनेशन को लेके एक एडिटोरियल आया हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट को ये कहा है कि आप फॉरेस्ट की जो डिक्शनरी डेफिनेशन है उसको यूज करिए। तो इसका क्या मतलब होता है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। 2023 में लास्ट ईयर जो अमेंडमेंट हुआ था फॉरेस्ट एक्ट 1980 के अंदर में, उसके अंदर कुछ प्रोविजंस भी हम थोड़ा सा देखेंगे को जो कंट्रोवर्शियल थे, ठीक है, उसको हम लोग थोड़ा यहाँ पे ऐड करने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ कि आ, हम लोग सैटरडे को अपना Current Affairs की क्लास करते हैं, जिसमें पूरे वीक का Current Affairs हम लोग कवर करते हैं प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से। और अगर आप वो क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये क्यूआर कोड आप यहाँ पे स्कैन कर सकते हैं। और अगर आप S C one thousand code अगर अप्लाई करते हैं तो कुछ थाउजेंड रुपीज़ का डिस्काउंट मेरी तरफ से आपको दिया जाता है। आ, क्योंकि नो वेरी वेल कम से कम दो साल का Current Affairs अभी बहुत ज़रूरी हो गया है, चाहे प्रीलिम्स हो चाहे मेंस हो, उसके बिना काम नहीं चलने वाला है। तो अगर थोड़ा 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 करके आप Current Affairs हर वीक करते रहते हो तो ओवर पीरियड ऑफ टाइम आपकी काफ़ी कमांड हो जाती है Current Affairs के टॉपिक के ऊपर, जो कि बहुत ज़्यादा नेसेसरी है, चाहे प्रीलिम्स हो चाहे मेंस में आंसर लिखने की वाली बात हो। चलिए जी, पहला आर्टिकल देखते हैं। What does a guaranteed MSP mean, ये the Hindu बिजनेस लाइन का आर्टिकल है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मुझे लगा। तो देखिए फार्मर्स क्या डिमांड कर रहे हैं। फार्मर्स डिमांड कर रहे हैं कि भैया हमें एमएसपी का लीगल गारंटी दी जाए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि कानून बनाया जाए, क्योंकि जब कोई चीज का कानून बन जाता है तो गवर्नमेंट को उसको ऑनर करना ही पड़ता है। अब देखिए हमें दो चीजें हैं, एक होती है लीगल गारंटी और एक होती है लीगली मैंडेटेड एमएसपी।
दोनों चीजों में थोड़ा सा फर्क होता है। गारंटी अगर आप कोई सरकार दे देती है आपको कानून बना के पार्लियामेंट में, इसका मतलब आपको वो ऑनर करना ही पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि वो हर जगह पे अप्लाई होगा। इसका थोड़ी मीनिंग क्या होगा तो आपको मैं बताता हूँ। फिलहाल जो एमएसपी कैलकुलेट किया जाता है सीएसीपी के द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा, वो एक फॉर्मूला बेस्ड होता है। और वो फॉर्मूला क्या होता है आपका? वो फॉर्मूला होता है ए टू प्लस एफ एल, ठीक है। उसके अंदर 50% ऐड किया जाता है एमएसपी को काउंट करने के लिए। ये हम लोगों ने परसों वाले एडिटोरियल में किया था कि ए टू का मतलब क्या होता है, एफ एल का मतलब क्या होता है। इसके अंदर बेसिकली जो किसान फर्टिलाइजर वगैरह यूज करते हैं और जो लेबर यूज करते हैं, फैमिली लेबर है ना, उसको कंबाइन कर किया जाता है, उसमें 50% किया जाता है। फिर एक होता है सी टू प्लस फिफ्टी परसेंट, जो कि, अ, स्वामीनाथन कमेटी के द्वारा भी रिकमेंड किया गया था। इसमें ए टू भी इंक्लूड होता है, इसमें एफ एल भी इंक्लूड होता है, मतलब फैमिली लेबर भी इंक्लूड होती है, और इसके अंदर रेंट वगैरह, रेंट भी इंक्लूड होता है, ठीक है, और हिडन कॉस्ट होती है वो भी इंक्लूड होती है। तो किसान ये डिमांड कर रहे हैं कि जो एमएसपी है फिलहाल जो दिया जाता है इस फॉर्मूला पे, उसे चेंज करके इस फॉर्मूले पे कर दिया जाए। अब इससे होगा क्या, अगर हम लोग स्वामीनाथन कमेटी के फॉर्मूला से जाएँ तो एमएसपी जो अभी दिया जा रहा है, नया एमएसपी जब निकल के सामने आएगा तो फोर्टी, टेन से 45% ज्यादा होगा। अगर स्वामीनाथन फॉर्मूले से हम लोग जाते हैं तो ऑफ कोर्स सरकार इतना अफोर्ड नहीं कर सकती है। फिलहाल 23 क्रॉप्स के ऊपर हम लोग एमएसपी देते हैं, ठीक है। आ, बाकी, अ, जो, अ, क्रॉप्स हैं उसके ऊपर हम लोग नहीं देते हैं, जैसे लाइव स्टॉक, पोल्ट्री, फिशरीज, ठीक है, फॉरेस्ट प्रोड्यूस, इसके ऊपर नहीं देते हैं। जो हम लोग एमएसपी अप्लाई करते हैं ना 23 क्रॉप्स के ऊपर, ये हमारे टोटल आउटपुट का सिर्फ 30% होती है। इसका मतलब ये है कि 70% प्रोड्यूस के ऊपर इंडिया में आज भी एमएसपी नहीं है। अब मजे की बात यह है, जिन 23 क्रॉप्स में से एमएसपी दिया जाता है, इसमें से सबसे ज्यादा जो शेयर होता है वो सिर्फ पैडी और वीट का होता है, यानी कि राइस और वीट का होता है। बाकी फसलों के ऊपर एमएसपी अनाउंस तो किया जाता है सरकार के द्वारा, लेकिन इसको प्रोक्योर नहीं किया जाता। प्रोक्योर किया जाता है पैडी को और वीट को, ठीक है। तो सोचने की बात है, 70% तो वैसे ही एक्सक्लूड हो गया, ये तो एमएसपी का पार्ट है ही नहीं एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, इसके अंदर फिशरी, लाइव स्टॉक भी इंक्लूड हम कर देते हैं। बाकी जो बचा हुआ 30% है, इसमें से सारा हिस्सा तो पैडी और वीट लेके चले गए, बाकी फसलों के लिए क्या बचा, कुछ भी नहीं बचा। तो ये यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट, अ, एस्पेक्ट हमें नजर आता है। जो नया, जो करंट फॉर्मूला है वो इसके ऊपर बेस्ड है, आपको मैंने बताया था, ठीक है, जो कि ऑफ कोर्स सी ओ टू से काफी ज्यादा कम होता है। अब देखिए जरा, MSP has effectively become the procurement price for the rice and wheat. The burden of the procurement for the physical distribution of food grain to the 80 crore people would weigh heavily on the policy options. अभी क्या करती है हम लोग, हमारा जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है उसमें जो फिजिकल प्रोक्योरमेंट होता है वो सरकार करती है।
अभी ये ज्यादातर काम किसके लिए किया जाता है? राइस और वीट के लिए किया जाता है। लेकिन अगर एमएसपी सरकार गारंटीड दे देती है तो बाकी को भी प्रोक्योर सरकार को ही करना पड़ेगा, डिस्ट्रीब्यूशन भी सरकार को करना पड़ेगा, जो कि सरकार के लिए बहुत ज्यादा बर्डन हो सकता है। यस, तो लीगल गारंटी ऑफ एमएसपी का मतलब ये है कि it can be argued that MSP itself is a guarantee by the government to ensure that the prices do not fall below the minimum price. अब एमएसपी जो फिलहाल दिया जा रहा है उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि अगर, इसमें बहुत बड़ा अगर है, इफ अगर सरकार वो प्रोक्योर कर रही है किसान से तो इससे कम दाम में नहीं खरीदेगी, ये एक मिनिमम प्राइस होता है। लेकिन फार्मर्स के पास दूसरे ऑप्शंस भी होते हैं। अगर मार्केट प्राइस एमएसपी से ज्यादा मिल रहा है, मार्केट में जो ट्रेडर्स होते हैं वो दे रहे हैं, तो किसान वहां पे जाकर आराम से बेच सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर सरकार खरीद रही है तो हमारे पास जैसे मंडी सिस्टम है, ग-, अ, we have designated government agency जैसे एफसीआई है, वहां पे आप जाके बेच सकते हैं आराम से, ठीक है। अब यहाँ पे एक बड़ी बात यह है, क्योंकि आपको पता है कि ज्यादातर प्रोक्योरमेंट राइस और वीट की होती है, ठीक है। इंडिया का 85% जो वीट है वो तीन बड़े स्टेट से आता है। हमारा जो 70% जो राइस है मार्केट में वो 6 स्टेट से आता है। मजे की बात यह है कि यहाँ पे पंजाब दोनों ही कैटेगरी में जो है लार्जेस्ट है। जो मार्केट में राइस आ रहा है वहां पे भी देखिए, हम लोग टोटल प्रोड्यूस की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग मार्केट के राइस की बात कर रहे हैं। वैसे तो वेस्ट बंगाल भी बहुत ज्यादा राइस करता है, तमिलनाडु भी करता है, यूपी भी करता है, लेकिन वहां पे लोकल कंजम्पशन ज्यादा हो जाती है, मार्केट के लिए कुछ खास ज्यादा बचता नहीं है। लेकिन पंजाब मार्केट में बहुत ज्यादा राइस कंट्रीब्यूट करता है और वीट भी कंट्रीब्यूट करता है, और इसी वजह से पंजाब में जो है इस तरह के ज्यादा क्राइसिस आपको देखने को मिल रहे हैं। तो legal guarantee of MSP, legal guarantee of MSP will not, will only ensure that the successive governments will not be able to remove. अब देखिए क्या है, फिलहाल एमएसपी लीगल तो नहीं है, फिलहाल एमएसपी सिर्फ एक पॉलिसी डिसीजन है। हालांकि सरकार बार-बार ये वादा करती है किसानों से कि हम लोग एमएसपी को नहीं उठाएंगे, लेकिन इस बात की गारंटी तो नहीं है ना। लेकिन अगर आपने लीगल तौर पे, गारंटीड तौर पे एमएसपी दे दिया तो इसका मतलब ये है कि आने वाली कोई भी गवर्नमेंट उसको रिमूव नहीं कर सकती है और इसे आपको कंटिन्यू करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा एक और होता है जिसे बोलते हैं मैंडेटरी मिनिमम प्राइस। दोनों अलग-अलग हैं, लीगल गारंटी अलग है और मैंडेटरी मिनिमम प्राइस अलग है। मैंडेटरी मिनिमम प्राइस का मतलब यह है कि जैसे हम लोग इसको आप कह सकते हैं शुगर केन के केस में यूज करते हैं। अब देखिए क्या होता है, नॉर्मल एमएसपी में क्या होता है, सरकार आपसे एमएसपी के रेट पे लेगी, लेकिन जो बाहर ट्रेडर्स होते हैं वो एमएसपी से ज्यादा रेट में भी ले सकते हैं, एमएसपी से कम रेट में भी ले सकते हैं, डिपेंड करता है मार्केट में डिमांड कितनी है।
लेकिन अगर मैंडेटेड मिनिमम प्राइस होगा तो कोई भी एजेंसी, कोई भी एजेंसी, चाहे वो ट्रेडर्स हो, प्राइवेट हो, गवर्नमेंट हो, एमएसपी से कम परचेज नहीं कर पाएगी। जैसे शुगर केन के केस में हम लोग यूज करते हैं, चाहे मार्केट में डिमांड हो नहीं, डजेंट मैटर, लेकिन फिर भी आप एमएसपी से कम नहीं खरीद सकते। अब इससे क्या ना, छोटे ट्रेडर्स को नुकसान हो जाएगा। ये जो मैंडेटरी मिनिमम प्राइस है ना, इससे छोटे ट्रेडर्स को नुकसान होगा। अच्छा, अभी इस बारे में क्लैरिटी नहीं है कि किसान एक्चुअली क्या डिमांड कर रहे हैं। किसान ये मैंडेटरी मिनिमम प्राइस डिमांड कर रहे हैं या फिर वो गारंटेड मिनिमम प्राइस डिमांड कर रहे हैं। गारंटेड में इसमें दोनों में फर्क होता है ना। गारंटेड का मतलब इतना है कि कोई भी फ्यूचर गवर्नमेंट इसको डिसकंटिन्यू नहीं कर सकती, ये गारंटेड का मतलब है बेसिकली, ठीक है, वो कंटिन्यू रहेगा हमेशा के लिए। मैंडेटरी का मतलब ये है कि प्राइवेट ट्रेडर्स को भी एमएसपी को फॉलो करना पड़ेगा। फिलहाल प्राइवेट ट्रेडर्स एमएसपी को फॉलो नहीं करते हैं, लेकिन अगर मैंडेटरी मिनिमम प्राइस हुआ तो इससे मार्केट डिस्टॉर्ट हो जाएगी। जो छोटे ट्रेडर्स हैं वो तो काम ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि छोटे ट्रेडर्स ना उस मौके की तलाश में रहते हैं जब मार्केट प्राइस एमएसपी से कम हो जाता है, वो तब खरीदते हैं, क्योंकि महंगे दाम पे नहीं खरीद सकते, ऑपरेट नहीं कर पाएंगे। तो अभी देखिए, government instead of being the buyer of the last resort, अभी क्या है, एमएसपी दिया जाता है सरकार के द्वारा, मार्केट में प्राइस एमएसपी से ज्यादा होता है, किसान एमएसपी से ज्यादा भी बेचते हैं। लेकिन अगर मैंडेटरी मिनिमम प्राइस दे दिया तो किस सरकार को खरीदना ही पड़ेगा। अभी क्या है, सरकार जो उसका मन करती है वो खरीदती है, अपना टारगेट होता है सरकार का, उसके बाहर आप जो है किसानों से प्रोक्योर नहीं करते हो, किसान जो है वो आ, मार्केट में ट्रेडर्स को बेच देते हैं। लेकिन अगर मैंडेटरी मिनिमम प्राइस दे दिया तो किसान जो है, गवर्नमेंट जो है वो लास्ट रिजोर्ट की बजाय फर्स्ट रिजोर्ट बन जाएगा। मतलब अभी सरकार जो है प्राइवेट ट्रेडर्स को, पहले किसान प्राइवेट ट्रेडर्स को बेचते हैं, उसके बाद सरकार के पास आते हैं, लेकिन बाद में सिर्फ सरकार के पास आएंगे, प्राइवेट ट्रेडर्स को बेचने बेचेंगे ही नहीं, सीधी सी बात है, क्योंकि प्राइवेट ट्रेडर्स को कम या ज्यादा पैसा देंगे और किसान नहीं चाहता ये एम्बिग्विटी रहे। किसान गवर्नमेंट अब इतना सारा प्रोक्योर करना सरकार के लिए ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाएगा। इससे होगा क्या, अब जैसे मान लो आपके शहर में कोई प्राइवेट ट्रेडर है, जैसे शुगर केन के केस में होता है, अब इस गवर्नमेंट ने मैंडेटरी मिनिमम प्राइस कर दिया है, तो ये ट्रेडर एक मिनिमम प्राइस से कम में नहीं खरीद सकता, उसका एमएसपी पे ही खरीदना पड़ेगा। इससे होगा क्या, इससे इंस्पेक्शन और इंस्पेक्टर का रोल बढ़ जाएगा। जैसे जैसे लाइसेंस राज के टाइम पे हुआ करता था, गवर्नमेंट ऑफिसर्स इन प्राइवेट ट्रेडर्स के ऊपर छापा मारेंगे, उनकी बुक को चेक करेंगे, ये देखेंगे भाई आप एमएसपी खरीद रहे हो कि नहीं खरीद रहे हो, जैसे शुगर केन के केस में होता है। इससे हरासमेंट होगा, इससे पैसा वसूली की जाएगी, करप्शन बढ़ेगा, क्योंकि आप सीधा सीधा गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को अनलिमिटेड पावर दे रहे हो। तो जो छोटे ट्रेडर्स हैं वो तो खत्म हो जाएंगे, क्योंकि वो तो ऑपरेट ही नहीं कर पाएंगे। तो ये कुछ इश्यूज हैं। अब किसान जो डिमांड कर रहे हैं वो गारंटेड एमएसपी की डिमांड कर रहे हैं या फिर मैंडेटरी मिनिमम प्राइस की डिमांड कर रहे हैं, ये सवाल है। गारंटी अगर दिया जाता है तो उसमें इतनी खास बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि सरकार वैसे भी आने वाली सरकारें भी उसको खत्म तो नहीं करने वाली है एमएसपी को। लेकिन अगर मैंडेटरी दिया जाता है तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि फिर गवर्नमेंट को हंड्रेड परसेंट प्रोक्योरमेंट करना पड़ेगा, प्राइवेट ट्रेडर्स के लिए कुछ बचेगा नहीं, और जो प्राइवेट ट्रेडर्स मार्केट में होंगे उनके ऊपर लगातार छापेमारी होगी, ये चेक करने के लिए भाई क्या वो इस मैंडेटरी प्राइस पे खरीद रहे हैं कि नहीं खरीद रहे हैं, जिससे जो है इंस्पेक्शन बढ़ेगा, करप्शन बढ़ेगा। और अगर सी टू प्लस फिफ्टी जो कि स्वामीनाथन कमेटी ने रिकमेंड किया था, इसके ऊपर डिमांड की जा रही है, तो टेन टू फिफ्टीन परसेंट जो है वो करंट एमएसपी बढ़ जाएगा, जिससे होगा क्या, सिर्फ थर्टीन क्रॉप्स के लिए, ओनली थर्टीन क्रॉप्स के लिए two lakh twenty nine thousand crore rupees extra requirement होगा पैसे का। इतना पैसा सरकार कहाँ से लेके आएगी, बहुत मुश्किल हो जाएगा। और ये तो सिर्फ थर्टीन क्रॉप्स के लिए है, किसान तो हर क्रॉप के लिए डिमांड कर रहे हैं, तो इतना ज्यादा एक्स्ट्रा बर्डन हो जाएगा एक्सचेकर के ऊपर, मैं भयंकर इन्फ्लेशन हो जाएगा। पहली बात तो सरकार के पास पैसा नहीं है, अगर वो कहीं से अरेंज कर भी लिया सरकार ने इन चीज़ों के लिए पैसा, तो हेल्थ के लिए पैसा कहाँ से आएगा, एजुकेशन के लिए कहाँ से आएगा, इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। तो अभी कल किसी ने प्रपोजल दिया था, वो कह रहे थे कि सब देखिए जो फार्मर्स, जो बड़े फार्मर्स हैं, देखिए इंडिया में फार जो फार्मिंग है वो सबसे बड़ा प्राइवेट और सबसे बड़ा जो है एक अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर है, है ना, क्योंकि it's it's a biggest private sector in India agriculture, and इसके ऊपर टैक्स भी नहीं लिया जाता है, लेकिन किसानों को सब्सिडी दी जाती है, सब्सिडी दी जाती है जैसे फर्टिलाइजर के लिए लिए वाटर एंड ऑल that, है ना, सब्सिडी दी जाती है लेकिन टैक्स नहीं लिया जाता। तो एक प्रपोजल ये था, कल किसी ने दिया, थोड़ा सा रेडिकल है, उन्होंने कहा कि भैया जो स्पेशली बड़े किसान हैं, देखिए छोटे किसान की तो बात नहीं कर रहे हैं, बड़े किसान जो हैं, अगर वो सब्सिडी चाहते हैं तो टैक्स दें, अगर उनकी सालाना इनकम दस लाख या बारह लाख से ज़्यादा है तो या तो टैक्स दें, अगर आप टैक्स नहीं दे रहे हो तो सब्सिडी को छोड़ें। आप सब्सिडी भी ले रहे हो एक साइड से, आप टैक्स भी नहीं दे रहे हो, इवन आप ten thousand rupees per month demand भी कर रहे हो, आप एमएसपी की गारंटी भी चाहते हो। इससे अल्टीमेटली क्या होने वाला है, इससे गवर्नमेंट के ऊपर इतना बर्डन हो जाएगा कि जो एग्रीकल्चर करना वायबल रहेगा नहीं, एग्रीकल्चर को सरकार फ्यूचर में कोई सपोर्ट नहीं कर पाएगी। ऐसा एक आर्गुमेंट दिया गया था। लेकिन यस, कुछ डिमांड है वो जेन्युइन डिमांड है, ऑफ कोर्स उनको फुलफिल किया भी जाना चाहिए। अब उनको लेके ही नेगोशिएशन नेगोशिएशंस हो रही हैं, सरकार जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रही है, किसान अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रहे हैं। अब उनको लेके जो है सारी चीज़ें इश्यूज यहाँ पे चल रहे हैं। लेकिन यस, हमें जो है मिडल वे जो है निकालने की हमें ज़रूरत है। किसान जो है ऑफ कोर्स डिस्ट्रेस हैं, फार्मिंग इंडिया में डिस्ट्रेस है, बहुत सारी चीज़ें फेस करते हैं किसान। और आपने बहुत बार सुना भी होगा कि बड़े बड़े बिजनेसमैन का बहुत सारा लोन जो है वो वेव ऑफ कर दिया जाता है।
है ना। लेकिन वो न्यूज़ में आता नहीं क्योंकि वो लोग सड़कों पे नहीं आते हैं। किसान कह रहे हैं भैया हमें अप-, अपना वेव ऑफ करवाने के लिए सड़कों पे आना पड़ता है, जबकि बड़े-बड़े बिजनेसमैन का करोड़ों रुपए का कर्जा जो है वो ऐसे ही माफ कर दिया जाता है सरकार के द्वारा, ठीक है। तो हमेशा हमारा डिस्क्रिमिनेशन होता है, समथिंग लाइक दैट। तो इस तरह की डिमांड्स भी जो है वो की जा रही हैं। हालांकि इसको अभी मैटर को थोड़ा ओपन रखेंगे, लेट्स से फ्यूचर में क्या होता है। Air pollution needs decentralised micro solutions, ठीक है। देखिए माइक्रो सॉल्यूशन की जब हम लोग बात करते हैं तो छोटे लेवल पे पोल्यूशन को कंट्रोल करने की बात करते हैं, ठीक है। और अभी, अ, रिपोर्ट का यह कहना है कि इंडिया में एक्चुअली अगर आपको पोल्यूशन को कंट्रोल करना है तो आप प्लीज़ माइक्रो लेवल पे जो है सोल्यूशन ढूंढिए। मैक्रो लेवल पे सोल्यूशन हम लोग ढूंढ रहे हैं लेकिन कोई खास सक्सेस मिला नहीं है, राइट। आज भी अगर देखें दिल्ली को दुनिया की सबसे पोल्यूटेड कैपिटल कहा जाता है। दुनिया में जो 30 सबसे पोल्यूटेड सिटी है उसमें 21 तो भैया इंडिया के अंदर ही है, अनफॉर्चुनेटली, है ना। हमारा जो centre for science and environment है CSE, वो कहता है कि इंडिया में लाइफ एक्सपेक्टेंसी 2.6 ईयर ज़्यादा हो सकती थी अगर पोल्यूशन कम होता। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी मतलब एक आम आदमी 2.5 से 3 साल कम जी रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ पोल्यूशन। उससे जो डिसीज होते हैं, एस्थमा वगैरह बहुत सारे डिसीज होते हैं। हमारी जो जीडीपी है 1.3% कॉस्ट होती है पोल्यूशन की, तो जीडीपी हमारी 1.3% और ग्रो करती है अगर पोल्यूशन कम होता। समस्याएं तो बहुत सारी हैं। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने मैक्रो लेवल में तो बहुत सारे स्टेप्स लिए हुए हैं जो कि खास सक्सेसफुल नहीं रहे। हालांकि माइक्रो लेवल पे भी गवर्नमेंट ने कई सॉल्यूशंस लिए हैं, जैसे एयर क्वालिटी इंडेक्स, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण, पीएम उज्ज्वला योजना, ठीक है, e vehicles, national clean air programme. लेकिन आर्टिकल ये कहता है कि आपको थोड़ा सा इससे ज़्यादा करने की जरूरत है, इतना आपके लिए सफिशिएंट नहीं है। तो we need to have decentralisation and solution to the pollution. क्या क्या कर सकते हैं? इनका कहना है कि देखिए भाई, आप विंटर में तो स्टेप्स लेते हो ठीक है, लेकिन समर को इग्नोर मत करिए। पॉल्यूशन तो समर में भी होता है। ये पॉल्यूशन को कंट्रोल करने की जो पूरी प्रोसेस है साल भर चलनी चाहिए, ठीक है। एक तो इन्होंने ये कहा। दूसरा इन्होंने ये कहा कि जो कंस्ट्रक्शन साइट्स वगैरह होती हैं, है ना, शहरों में तो कंस्ट्रक्शन चलती ही रहती है, आज गांव में भी चलती रहती है, वहां पे डस्ट कंट्रोल के लिए लोकली स्ट्रिक्ट कंप्लायंस कीजिए, ये इन्होंने कहा। जो पीक पोल्यूशन पीरियड होते हैं, जैसे सुबह का टाइम हो गया, शाम का टाइम हो गया, ठीक है, जब व्हीकल्स घर से बाहर निकलते हैं, लोग काम पे जाते हैं, उस समय आपको ज़्यादा कंट्रोलिंग की रिक्वायरमेंट है लोकल लेवल पे। जो क्रॉप फार्म्स हैं हमारे, इनके जो स्टबल बर्निंग है उसको कंट्रोल करिए, सॉलिड वेस्ट को आप कंट्रोल करिए। सिटीज़ में कुछ खास ऐसी साइट्स को आप आइडेंटिफाई करिए जहाँ पे इन ये एक्टिविटी सबसे ज़्यादा की जाती हैं, वहाँ पे पोल्यूशन कम होगा। बिहेवियरल चेंज करने के लिए कैंपेन चलाइए, जैसे पंजाब में चलाया जाता है एक आई खेत मोबाइल एप्लीकेशन है जिनमें किसानों को अवेयर करवाया जाता है स्टबल बर्निंग के जो नेगेटिव इम्पैक्ट हैं, उनकी हेल्थ कैसे नेगेटिव इम्पैक्ट होती है, उन सारी चीज़ों को करके वो सब यहाँ पे किया जाता है। और आपने देखा होगा कि विंटर में लोग ना घरों में, गलियों में, सड़कों पे जो है आग जलाते हैं, ठीक है। तो इनका कहना है कि भैया वो आप बंद करिए ओपन वेस्ट बर्निंग, ठीक है, लोकल लेवल पे आप वो बंद करिए। जो रेजिडेंट वेलफेयर सोसाइटीज़ होती हैं, सिक्योरिटी कंपनीज होती हैं, ऑल that, उनको इंस्ट्रक्शंस दीजिए। उसके बदले में आप जो है गर्म कपड़ों का यूज़ करिए आग जलाने की बजाय। तो ये कुछ कुछ चीज़ें इन्होंने यहाँ पे बोली हैं। और जो हमारे फूड मेडिसिन डिलीवरी जो पार्टनर्स होते हैं, मतलब जो जोमेटो वगैरह में लोग काम करते हैं, उनको एन नाइन्टी फाइव मास्क जो है मैंडेटरी दीजिए, खासकर विंटर सीजन में। तो ये कुछ डिसेंट्रलाइजेशन सोल्यूशन निकाल सकते हो आप पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए, जो इस आर्टिकल के अंदर बताए गए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Hundred years ago Satyendra Nath Bose changed physics forever. तो सत्येंद्र नाथ जी जो है 1894 में पैदा हुए, 1974 में जो है uh, इनका ये एक्सपायर हो गए थे। लेकिन इन्होंने जो थ्योरेटिकल फिजिक्स में जो कंट्रीब्यूशन किया है, स्पेशली क्वांटम मैकेनिक्स के अंदर में, वो एक बहुत ही ज़्यादा पाथ ब्रेकिंग है। जैसे अल्बर्ट आइंस्टाइन थे, वो भी थ्योरेटिकल फिजिसिस्ट थे। थ्योरेटिकल फिजिसिस्ट का मतलब ये होता है कि आप प्रैक्टिकल नहीं करते हो, आप अपने एक्सपेरिमेंट्स को प्रूफ करने के लिए एक्चुअली ग्राउंड में जाके प्रैक्टिस नहीं करते हो, आप मैथमेटिकल फॉर्मूलाज का यूज करते हो, फिजिक्स की कैलकुलेशंस का यूज करते हो और पेपर पे ये बताते हो कि भैया देखिए ऐसा है। क्योंकि ये जो कैलकुलेशंस की जाती हैं अपने टाइम से बहुत आगे होती हैं, तो उस समय इनके पास टेक्निकल कैपेसिटी नहीं होती है उनको प्रूफ करने की, लेकिन मैथमेटिकली वो पेपर के ऊपर प्रूफ होते हैं। और अगर कोई चीज़ मैथमेटिकली पेपर के ऊपर प्रूफ होती है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो वो प्रैक्टिकली भी प्रूफ हो जाएगी, अगर उसके अंदर बहुत ज़्यादा फ्लोज नहीं है तो। अगर प्रैक्टिकली प्रूफ नहीं हो रही है, पेपर पे प्रूफ हो रही है, इसका मतलब वो कैलकुलेशन ही गलत है। तो ये थ्योरेटिकल फिजिक्स में इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है और एक ग्राउंड ब्रेकिंग वर्क इन्होंने किया जिसमें बोस आइंस्टाइन स्टैटिस्टिक्स कहा जाता है। तो अल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ मिलकर जो है इन्होंने काम किया और इन्होंने बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट की स्थापना की। ये क्या होता है आपको बताता हूँ मैं, कॉन्सेप्ट इन्होंने नया ये डिस्कवर किया था। तो जो standard model of particle physics है उसके अंदर इन्होंने कंट्रीब्यूशन किया और हिग्स बोसोन, जिसे आप बाद में गॉड पार्टिकल कहा जाता है, जिसको बाद में L H S L H C ने डिस्कवर किया था, है ना, गॉड पार्टिकल को, तो इनके नाम पे ही पड़ा है बेसिकली वो हिग्स बोसोन। तो ये बोसोन जो है सत्येंद्र नाथ बोस जी के नाम पे है। तो कितनी बड़ी बात है, इंडिया का एक साइंटिस्ट फिजिसिस्ट ने इतना नाम कमाया कि फिजिक्स, फंडामेंटल फिजिक्स का जो मॉडल है उसके सेंटर में इनका नाम है, है ना, हिग्स बोसोन। तो इनके दो बहुत बड़े कंट्रीब्यूशन रहे। एक कंट्रीब्यूशन को कहा जाता है Bose Einstein statistics and the bosons, ठीक है। तो इन्होंने जो ब्लैक बॉडी रेडिएशन का कॉन्सेप्ट था 1924 में, उसको इन्होंने नए तरीके से डिफाइन किया और इन्होंने ये कहा कि जो पार्टिकल्स होते हैं, यानी कि जो फोटॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उनका जो बिहेवियर होता है वो डिफरेंट होता है अलग-अलग टेम्परेचर्स पे। तो इन्होंने बेसिकली इनके बिहेवियर को स्टडी करने के लिए काम किया, लेकिन इन्होंने ये भी बताया कि फोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स के अलावा जो बोसोन्स होते हैं, ये भी हमारे, अ, पार्टिकल फिजिक्स का एक पार्ट होता है जो कि इनके नाम पे ही पड़ा हुआ है, ये डिफरेंट बिहेव करते हैं। और इन्होंने इसके बेसिस पे एक बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट निकाला। ये क्या होता है कंडेंसेट? बोस आइंस्टाइन कंडेंसेशन को कहा जाता है फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर। देखिए हमें चार स्टेज तो पहले से ही पता है, सॉलिड होती है, लिक्विड होती है, गैस होती है, प्लाज्मा होता है, लेकिन ये फिफ्थ स्टेज होती है। प्लाज्मा बहुत हाई टेम्परेचर पे जाके होता है, लेकिन एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर मतलब absolute zero, minus two seventy three point one five degree centigrade, इस टेम्परेचर पे जाने के बाद जो पार्टिकल्स होते हैं, proton, electrons, neutrons, bosons, positrons etcetera, वो इतने कंडेंस हो जाते हैं, इतने लो एनर्जी हो जाते हैं कि उनके बिहेवियर में ज्यादा फर्क नहीं रहता है। उसे सिंगल पार्टिकल क्लाउड कहते हैं। तो इसे कहा जाता है fifth state of matter, solid, liquid, gas, plasma जो हाई टेम्परेचर पे होता है, और बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट जो एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर पे होता है। तो इन पार्टिकल्स का बिहेवियर एक्सट्रीमली चेंज हो जाता है, they act like a single one, क्योंकि उनकी एनर्जी इतनी ज्यादा लो हो जाती है इतने कम टेम्परेचर पे। और बाद में इनकी थ्योरी को 1995 में जो है एक्सपेरिमेंटली प्रूफ भी किया गया, ठीक है। और जिन्होंने वो प्रूफ किया था वो तीन साइंटिस्ट थे, एरिक कॉर्नेल, कार्ल विलियम और वेल्फर्ड कैटल। इनको नोबेल प्राइज मिला था 2001 में, जबकि बोस, आ, को वे डिजर्व करते हैं नोबेल प्राइज फिजिक्स में, आज तक इनको मिला नहीं है। अल्बर्ट आइंस्टाइन को मिला जिसके साथ इन्होंने काम किया था। आ, लेकिन एक लार्ज कम्युनिटी का कहना है कि बोस, आ, सत्येंद्र नाथ बोस जी जो है वो फिजिक्स में नोबेल प्राइज डेफिनेटली डिजर्व करते हैं और इनको शायद फ्यूचर में मिल भी जाएगा, ठीक है। चलिए, और यहाँ से UPSC में क्वेश्चन भी आया है ऑलरेडी, ठीक है, आ, हिग्स बोसोन, आ, पार्टिकल को लेके। तो इस क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ें और नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दें। कल मैं आपको इसका सही आंसर बताऊंगा, ठीक है। चलिए, on the right to maintenance for divorced Muslim women, article क्या कहता है? आर्टिकल बेसिकली तेलंगाना के केस आया है और तेलंगाना के उस केस में आ, ये डिमांड की गई है मुस्लिम वीमेन के द्वारा कि उसके डिवोर्स को 3 महीने से ज़्यादा हो गए हैं, ठीक है, और उसके हस्बैंड ने उसको मेंटेनेंस देने से मना कर दिया है और उसने दोबारा शादी भी नहीं की है, रीमैरिज भी नहीं की है, तो इसीलिए उसको मेंटेनेंस दिया जाए। लेकिन वो जो पर्सन था उसने हाई कोर्ट के अंदर अपील की। हाई कोर्ट ने कहा कि भैया आपको बिल्कुल दस हजार रुपये, पहले सर उन्होंने बीस हजार कहा था, बाद में कहा दस हजार रुपये आपको अपनी बीवी को देने ही पड़ेंगे every month for the maintenance, क्योंकि उन्होंने शादी नहीं की है। अब वो चले गए सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने कहा कि देखिए साहब, जो हमारा Muslim women protection of rights on divorce act 1986 है, जिसे शाहबानो केस के बाद इसको इंप्लीमेंट किया गया था, क्योंकि उस समय सुप्रीम कोर्ट ने एक मुस्लिम मैन को, मतलब शाहबानो के जो हस्बैंड हैं, उनको ये कहा था कि आप अपनी वाइफ को मेंटेनेंस दीजिए। ठीक है, शाहबानो केस वर्ल्ड फेमस है। उसको काउंटर करने के लिए सरकार एक कानून लेके आई थी, Muslim women protection rights on the divorce act 1986। और इस एक्ट के तहत 3 महीने के बाद कोई भी मुस्लिम वीमेन को मेंटेनेंस नहीं मिलेगा, चाहे उसने शादी करी हो चाहे शादी नहीं करी हो। और ये काफी कंट्रोवर्शियल रहा ऑफ कोर्स। लेकिन हमारे पास एक हमारा क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का सेक्शन 125 भी है। सेक्शन 125 ये कहता है कि कोई भी वीमेन, उसका डिवोर्स अगर होता है तो उसका मेंटेनेंस बनता है जब तक वो शादी नहीं करती है। ठीक है। Wife includes any woman who has been divorced by or has obtained a divorce from her husband and has not remarried. अब ये दोनों यहाँ पे आपस में कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। सेक्शन 125 कह रहा है कि भैया आपको मेंटेनेंस देना पड़ेगा जब तक रीमैरिज नहीं होती। ये Muslim women protection rights act का डिवोर्स एक्ट क्या कहता है 1986 कि हाँ मेंटेनेंस आप दीजिए, लेकिन सिर्फ 3 महीने तक, क्योंकि 3 महीने के पीरियड को जो है इद्दत पीरियड माना जाता है। ठीक है, only during the period of iddat, a period usually of the 3 months which a woman must observe after the death of her husband or a divorce before she can remarry. ठीक है, ये दोनों के अंदर है कंट्रोवर्सी और कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं दोनों आपस में। तो अभी कोर्ट के अंदर ये मामला गया है, ठीक है, और कोर्ट ने इसके ऊपर सुनवाई अभी करेगी। तो बात यहाँ पे ये है कि जो सेकुलर लॉ है, ठीक, सेकुलर लॉ मतलब 125 सीआरपीसी, और जो पर्सनल लॉ है Muslim women protection rights act, अब दोनों के बीच में यहाँ पे क्लैश हो गया। ये कुछ कह रहा है, वो वाला कुछ कह रहा है। कोर्ट का अभी देखिए फाइनल वर्डिक्ट आया नहीं है, लेकिन जो कुछ कुछ ऑब्जर्वेशन की गई है, कोर्ट ने यूजली ये कहा है that a divorced woman, uh, divorced Muslim woman is entitled to all rights of the maintenance as they as are available to the other divorced women in the country. तो उनका ये कहना है कि भैया एक डिवोर्स वीमेन डिवोर्स वीमेन होती है, चाहे वो मुस्लिम से हो, चाहे हिंदू से हो, चाहे क्रिश्चियन से हो, हम लोग ऐसे डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते। ये सेकुलर लॉ कहता है, आपका सेक्शन 125 कहता है। और आर्टिकल 186 में कहीं नहीं लिखा है कि कोई वीमेन आर्टिकल 125 में केस नहीं कर सकती, मतलब इसने उसको ओपन टू इंटरप्रिटेशन रखा हुआ है। कोर्ट का यह कहना है कि अगर ये 86 वाला कानून ऐसा मानता कि भैया वो ये जो सेक्शन 125 है मुस्लिम वीमेन पे लागू नहीं होगा, तो उसके अंदर वो मेंशन करते, उन्होंने मेंशन किया ही नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि मुस्लिम वीमेन 3 महीने के बाद इद्दत के पीरियड के बाद सेक्शन 125 का यूज कर सकती है, उसकी मर्जी है, अगर वो करना चाहे तो उसको कर सकती है।
ठीक है, अब ये मामला चलेगा और इसके अंदर कुछ भी हो सकता है। अब ये देखना रहेगा कि सेकुलर लॉज यहाँ पे ज़्यादा यू नो प्रोमिनेंट प्रोमिनेंस में आते हैं अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट, या फिर यहाँ पे पर्सनल लॉ आता है। तो ये एक लैंडमार्क जजमेंट होगा जब भी आएगा। तो फिलहाल तो बड़ा इंटरेस्टिंग चल रहा है यहाँ पे सिस्टम। ठीक है, उसके अलावा एक एडिटोरियल भी है आज डिक्शनरी मीनिंग को लेके, और कल भी एक आर्टिकल आया था डिक्शनरी मीनिंग को लेके। तो बेसिकली सरकार ने ये कहा है कि गवर्नमेंट को ये कहा है सुप्रीम कोर्ट ने कि प्लीज़ आप फॉरेस्ट का जो डिक्शनरी मीनिंग है उसको यूज़ करिए, आप खुद का कोई भी मीनिंग मत बनाइए फॉरेस्ट का, ये उन्होंने कहा है। और फॉरेस्ट का डिक्शनरी मीनिंग क्या होता है? फॉरेस्ट का डिक्शनरी मीनिंग होता है any tract of land which is covered by the trees and undergrowth, मतलब जिसके अंदर पेड़ पौधे होते हैं, झाड़ियां होती हैं, उसे आप फॉरेस्ट कह सकते हो। वो चाहे सरकार के द्वारा रिकग्नाइज किया गया हो या नहीं किया गया हो, वो मैटर नहीं करता है। अगर एक पीस ऑफ लैंड है, उसके ऊपर पेड़ पौधे हैं, डिसेंट उसका मान लो दस हेक्टेयर से ज़्यादा का उसका एरिया है, तो उसे आप फॉरेस्ट डिक्लेयर करोगे, मतलब दैट्स अ फॉरेस्ट, ऐसा उन्होंने कहा। तो सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली तो ये कहा है। और ये जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, this is according to the 96 verdict, जिसको कहा जाता है टी एन गोदावरम केस, जो तमिलनाडु के अंदर में आया था। तमिलनाडु की सरकार ने नाइनटीन नाइंटीज़ में ऐसे कई सारे कानून बनाए थे जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा जंगलों को वहाँ पे काटा गया था। और सरकार का ये कहना था कि भैया देखिए, क्योंकि ये जंगल डिफाइंड नहीं है, ये हमारे रिकॉर्ड में नहीं है, तो इसलिए हम इसको काट सकते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भाई देखिए, चाहे वो आपके रिकॉर्ड में हो या ना हो, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप उसको फॉरेस्ट के अंदर कंसिडर करोगे। अब यहाँ पे फॉरेस्ट को दो कैटेगरी में के अंदर रखा गया है सरकार के द्वारा। सरकार ने एक्चुअली 2023 के अंदर एक अमेंडमेंट किया था, ठीक है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 के, अ, के अंदर, जिसमें सरकार ने कहा था कि हमारे पास दो तरह के फॉरेस्ट होंगे, एक होता है डिक्लेयर्ड फॉरेस्ट और एक होता है गवर्नमेंट रिकॉर्ड फॉरेस्ट। उसके अलावा ऐसा कोई भी फॉरेस्ट जो ना तो गवर्नमेंट रिकॉर्ड में हो ना ही डिक्लेयर्ड हो, उसको सरकार कमर्शियल एक्टिविटी के लिए यूज कर सकती है, ऐसा 2023 के आर्टिकल में कहा गया था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं। और सुप्रीम कोर्ट ने यूनियन टेरिटरीज को, स्टेट गवर्नमेंट्स को दो हफ्ते तीन हफ्ते का टाइम भी दिया है, दो हफ्ते का, ये कहा है कि जल्दी से जल्दी आप एक कॉम्प्रिहेंसिव रिकॉर्ड बनाइए जिसके अंदर सारे के सारे फॉरेस्ट कवर हों, और हमें जल्दी से जल्दी चाहिए, नहीं तो सरकार फॉरेस्ट को कट करती रहेगी, ऐसा उन्होंने कहा है। तो Forest conservation amendment bill 2023 क्या कहता है? इसके अंदर कई सारे चेंजेस जो है सरकार ने किए थे। इसके अंदर एक सो सबसे बड़ा चेंज हुआ वो ये हुआ कि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो अगर किसी जंगल को, किसी फॉरेस्ट एरिया को चेंज करना चाहती है नॉन फॉरेस्ट पर्पज के लिए, तो उसे सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन लेनी पड़ेगी। एक तो उन्होंने ये कहा। दूसरा उन्होंने ये कहा कि ऐसी लैंड जहां पे पेड़ पौधे तो हैं, जंगल तो है, हैं, ट्रीज तो हैं, लेकिन वो डिक्लेयर्ड नहीं, उनको नॉन फॉरेस्ट पर्पज के लिए यूज करने के लिए परमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। जैसे आप ये मान के चलिए, ये bill exempt certain type of land from the provision of the act. जैसे रेलवे लाइन होती है, उसके आसपास ही पेड़ पौधे होते हैं, ठीक है, जैसे पब्लिक रोड होती हैं, सड़कें होती हैं, उनके आसपास ही पेड़ पौधे होते हैं। तो सरकार ने कहा कि इस तरह की, इस तरह की लैंड को नॉन फॉरेस्ट पर्पज के लिए यूज करने के लिए किसी तरह की परमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप इन्हें कट कर सकते हो। जैसे सड़क आपको चौड़ी करनी है, नई रेलवे लाइन बिछानी है, उस तरह का इन्होंने यहाँ पे सरकार ने किया था, ठीक है। 1996 का जो जजमेंट था गोदावरम केस, अभी मैंने आपको बताया, जिसके अंदर फॉरेस्ट की डेफिनेशन को काफी ब्रॉड कर दिया गया था, इसके अंदर भी चेंजेस किए गए। और सरकार ने यह भी कहा कि अगर आपको हाईवे कंस्ट्रक्ट करना है, कोई हाइड्रल पावर प्रोजेक्ट बनाना है या किसी और तरह का बड़ा प्रोजेक्ट बनाना है जो कि इंटरनेशनल बॉर्डर के 100 किलोमीटर के अंदर आते हैं, ऐसे प्रोजेक्ट के लिए आपको फॉरेस्ट क्लियरेंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आप उसे कट करिए, प्रोजेक्ट बनाइए। ये कुछ कुछ चीज़ें जो है यहाँ पे की गई थी। और इनका कुछ जो नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के अंदर जो अमेंडमेंट किया गया, there were some pros and there were some cons. Pros तो आप ये कह सकते हो कि प्रोज की वजह से क्या होगा, लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी जो है वो डेवलप होंगी, है ना, क्योंकि अभी नए नए प्रोजेक्ट सरकार बना रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर पे बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा कर रही है, ठीक है। और जैसे बॉर्डर एरियाज में नेशनल सिक्योरिटी के केस में, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, तो इससे जॉब्स क्रिएट होंगी। एक तो बड़ा बेनिफिट ये है। एनवायरनमेंट जो है वो बाधा नहीं बनेगा, बैरियर नहीं बनेगा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के अंदर, ठीक है। और सरकार ने ये कहा है कि भैया इसकी वजह से क्या होगा, हम लोग ऐसी लैंड के ऊपर भी पेड़ पौधे लगा सकते हैं जहाँ पे पहले थे नहीं, तो हम लोग कार्बन सिंक जनरेट कर सकते हैं बहुत सारा। लेकिन कौन से हैं इसके, कौन सी है कि जो गोदावरन जजमेंट था 1996 के, उसको इसने डाइल्यूट कर दिया, है ना। दूसरा ये हुआ कि जो फॉरेस्ट रिकॉर्ड में नहीं है, लेकिन फॉरेस्ट है लेकिन रिकॉर्ड में नहीं है, आप सरकार उनको कट डाउन कर सकती है विदाउट एनी इश्यूज, राइट। उसके अलावा डिफेंस पर्पज वगैरह के लिए अब क्या होगा, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं, छोटे छोटे स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट के अंदर, अब वहाँ पे 100 किलोमीटर तो उनकी पूरी विड्थ भी नहीं है बॉर्डर एरिया से, अब वो पूरे के पूरे सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आ जाएंगे, तो स्टेट्स की जो अथॉरिटी है वो कम हो जाएगी। तो ये कुछ इसके कॉन्स हैं। आ, लेकिन अभी सरकार ने ये कहा है, सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को ये कहा है कि भैया देखिए फॉरेस्ट की आप डिक्शनरी मीनिंग को यूज़ करिए, ठीक है। फिलहाल हालांकि ये वर्डिक्ट फाइनल नहीं है, ये इसके लिए अभी और समय दिया गया है, फाइनल वर्डिक्ट तो बाद में आएगा। जब फाइनल वर्डिक्ट आएगा तब देखेंगे। हो सकता है 2023 का जो कानून सरकार ने बनाया था, अमेंडमेंट किया था, इसको पूरी तरह से अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया जाए, ऐसा भी हो सकता है, या फिर कुछ प्रोविजंस को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया जाए, वैसा भी हो सकता है। अ, तो मामला भी चलेगा ये, इसको थोड़ा हम लोग फ्यूचर में और पढ़ते रहेंगे, अ, उस पर्सपेक्टिव से, ठीक है जी। उसके अलावा कुछ एडिशनल आर्टिकल है आपको करने के लिए मैंने दिए हैं, ये वाला पढ़ सकते हो, अ, ठीक है, अ, टाइनी प्लास्टिक्स वाला, माइक्रो प्लास्टिक्स। अ, अगर कल अच्छे आर्टिकल नहीं आते हैं तो कल इसको हम लोग डेफिनेटली इंक्लूड करेंगे। आज के लिए इतना ही है। Thank you very much, all the best, जय हिंद, जय जवान, जय किसान।